पिछले एक सवा साल के अंदर में 11 एलेक्शन्स इस्टेट असेम्ली के देश में हुए है और आज जो हम नए जो 2024 में जा रहे हैं तो इस दरता के साथ जा रहे हैं कि जो उनके आउटकम्स हैं वो आपको दिखा रहे हैं पहले वो पीस्फुल हुए वोईलेंस फ्री हुए जो इसमें से एक दो स्टेट में वोईलेंस होती थी वहाँ भी वोईलेंस नहीं हुए नियर जीरो रूपोल्स और कैंपेइनिंग जो क्लटर है जो नॉइज है जो कैंपेइन के दोरान होती है पॉलिटिकल पार्टी सी कि उसमें भी घटित देखने को मिली कोट केसे रिडियूस हुए कोट की टिपनिया जो अनावश्यक क्या हमारे उपर में होती थी वो कम हुई सीजर्स बढ़े और फेक न्यूस पर एक एक्शन लेने का जो तरीका था वो बहुत बड़ा तो लास्ट टू येर्स में इसको और रोबस्ट करने के लिए हमने क्या क्या किया है यह हम आपको आज दिखाएंगे और उसको कैसे बेतर करेंगे यह भी दिखाएंगे हम कहां पहुँचना चाहते हैं इस अलेक्शन को किस तरीके से डिलिवर चलना चाहते हैं यह भी आपको लास्स लाइड में दिखाएंगे अभी जो अलेक्टरल साइकल है उसमें हमने कितनी तयारी किया यह हम आपको आज शेडूल बजाने से पहले बताना चाहते हैं अगर देखा जाए तो इंपुट के रूप में हमारा जो अलेक्टरल रोल है वो प्यॉर होना चाहिए यह फाउंडेशन है किसी भी अच्छे चुनाव के लिए उसमें जिसको होना चाहिए बोटिंग में वो है और जिसको नहीं होना चाहिए वो नहीं है हमने अलेक्टरल रोल में बहुत महनत की है इंपुट के तोर में मैटिरियल, मैन पावर, टेक्नोलोजी, ट्रेनिंग इतनी चीज़े लगती है प्रोसेस के रूप में जो डिस्रॉप्टिव चैलेंजेस हैं मसिल पावर, मनी पावर, मिसन्फोरमिशन, म्सीच वाइलेशन और रीचिंग आउट तो दिमिट्सिंग वोटर्स, अरवन अपैथी, यूथ अपैथी और ओवरकमिंग ऑपरेशनल चैलेंजेस जिसमें रीचिंग इन इनक्सिविल अर्याइस इस वाइट कंट्री और अट आउटकम्स वीट्वाट तो पहला जो इनपुट है यह एक मोजाइक है जो देश की बोटर्स की अलेक्टर्स की पिक्चर है क्या दिखाती है यह इस वेरी डाइवर्स मोजाइक 96.8 करोर्स आर्दी टोटल अलेक्टर्स इन दी कंट्री और विच 49.7 करोर और मेल और 47.1 करोर और फीमेल और जो यंग बोटर्स हैं बहुत मेहनत की हमने पिछले साल में वो 1.82 करोर फिर्स टाइम बोटर्स इस बार इन चुनावों में बोट देने के लिए हमारे अलेक्टर रोल्स में हैं और अगर इसको हम 20 से 29 साल के वर्ष में देखें वो भी तो यंगी हैं कोई अभी बड़े तो हुए नहीं हैं तो 18 से जो 29 हैं वो करीब साड़े 21 लाग बोटर हैं एक करोर असी लाग 18 से 19 और 20 से 29 में 19.74 करोर से यानि साड़े 21 करोर बोटर इस अपसलूटली यंग जो की डेमोक्रेसी में भाग लेंगे और अपना फ्यूचर अपने से डिसाइड करेंगे बिकॉस दे आर अपने से डिसाइड करेंग persons with disabilities who are part of our voter list. We have made a special effort कि जितने हमारे मददाता हैं उस तरह के उनको हम अपने अलेक्टर रोल में लेके आएं. 82,000,000 लोग ऐसे हैं जो 85 वर्ष से उपर हैं और वो हमारे proud मददाता हैं. We feel very proud to have them with us और उसमें से 2,18,000 लोग देश में 100 वर्ष से अधिक के मददाता भी हैं जो हमारे electoral रोल में. So the mosaic is, transgenders भी हैं, 48,000. तो mosaic is like 18-19, 20-28, 85, transgenders, persons with disabilities, and in the entire country, length and breadth of the country. इस rigorous जो procedure है, इसको बनाने में कितनी महनत लगती हैं? यह इस मैं आपको मैं दिखाना चाहता हूँ, कि हर स्टेज पे electoral role के preparation करते समय, political parties को involve किया जाता है. ताकि कोई हमसे यह ना प्रशन कहे, कि आपने अपने से electoral role बनाया, और हमें बताया भी नहीं. So, when the electoral role preparation starts, we make a draft publication. We give two copies, free of cost, to the political parties. उसके बाद जितने form 6, form 7, form 8, नया नाम जुडने के, deletion के, modification के, मेरा नाम पदल है, घर-पदगर बदल गया, वो सब की copy हम share करते हैं, उसके minutes बनाते हैं. और इस बार हमने और जोर दिया कि booth level agents, अगर political party हमारे BLOs के साथ लगाना चाहें, तो लगाएं. और across the length and breadth of the country, all the district magistrates, we are absolutely confident that silently we were working. सब ने political parties के साथ में हर district में कम से कम एक, दो, तीन meetings की हैं. उनको सारे draft roles दिखाएं हैं. दिखाने के बाद जितनी objections हैं, वो उनको पूरा किया हैं और उसके minutes बना के रखे हैं. Friends, we are very confident that and we are conscious that a very solid electoral role is the foundation stone on any election and we are ready to go with this. We have also worked on the women voters. Women voters का जो gender ratio है, वो बढ़के अब 948 हो गया है. Which is again a very healthy sign of women participation increasing in our electoral cycle. राज्जे देश के बारे राज्जे ऐसे हैं, जहां आज 1000 से उपर gender ratio है. यानि महिला voters की संख्या male से जादा है. और जैसे मैंने अभी आपको बताया था की 1.89 नए voters हमने जुड़े हैं, उनमें से 18 से 19 में 85 लाख हमारी लड़कियां हैं, female voters है. So they are going side by side and this is again a very healthy sign that women are also equally participating in our election. और जैसे women participation है, ऐसे ही youth participation is another area which the commission is very conscious and commission is also consistently focusing on. 13 से जो 1.8 करोन मैंने आपको बताया, 19 करोन voters बीस से 19 और जिस किसी की भी उम्र 1st January 2024 को 18 साल नहीं हुई थी. उसका भी नाम हमने advanced में application में लिया जो 2024 के किसी भी समय में जिनकी उम्र 18 साल होने वाली है. And you would be happy to note that out of 13.4 lakh advanced applications which have come to us, around 5 to 6 lakhs are such who will complete the age of 18 by 1st of April 2024. और वो भी हमारे voter उस समय तक बन जाएंगे. यानि the role would be as much updated on 1st of April कि कोई भी छूटे नहीं. नेशनल आइकन्स को बड़ी संक्या में हमने youth को अपने साथ जोडने के लिए इस कारे में लगाया है. हमें विश्वाश है कि youth ना सिर्व बोर्ट करेंगे बलकि हमारे ambassadors भी बनेंगे. जो influencers हैं वो भी हमारे साथ जुड़ेंगे. वो अपने साथ youth एक के साथ अपने 10 दोस्तों को भी लेके आएंगे. और इस बार हम convinced हैं अपने different outreach activities की वज़े से.